चैंपियंस नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। जी हां दोस्तों, जुड़ चुके हैं आप डीके धीरज के साथ SSC Adda 24x7 पे और ये सेशन बेहद ही खास क्योंकि ये SSC MTS का पूरा का पूरा पर्दाफाश करता है और हर एक सवाल इसी सेशन से आने वाले हैं जैसे सीएचएसएल में आया था। तो जल्दी से आप सभी लोग भाई जितने भी लोग जुड़े हैं एक बार सेशन को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। एकदम थर्टी सेकेंड का टाइम है, सभी लोग जल्दी से एक बार लाइक एंड शेयर करिए और जुड़ते चले जाइए, हर जगह फैला दीजिए इस लिंक को क्योंकि सेशन होता है बेहद ही खास। तो जल्दी से आइए सभी लोग भाई यहाँ पे जुड़ चुके हैं हमारे साथ। राहुल गौंड साहब है, बपुल कुमार जी हैं, मोहम्मद तहसीन जी हैं, सोना मीना जी हैं, खिलाड़ी सिंह जी हैं। और टाइम अप नहीं हुआ है, किसी ने कमेंट किया था कि सर टाइम अप हो गया, नहीं भाई, नहीं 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 नहीं, तीन बजे का टाइम होता है और आपका अपना भाई, आपका अपना गुरु डीके धीरज सर आ चुका है यहाँ पे। तो जल्दी से एक बार सभी लोग सेशन को लाइक एंड शेयर करिए और जुड़ जाइए। विजय मिश्रा, श्याम जी हैं, जितेंद्र पटेल जी हैं, सभी लोग जुड़ चुके हैं हमारे साथ। तो ताबड़तोड़ अंदाज में जुड़िए क्योंकि SSC MTS का ये सेशन बेहद ही खास और ये आपके लिए लेकर आता है डीके धीरज डेली, हर दिन तीन बजे शाम में आ जाते हैं या दोपहर कह लीजिए थ्री पीएम। तो जल्दी से एक बार आइए सभी लोग सेशन को लाइक एंड शेयर करते हुए। और ये सेशन ही क्यों, आखिर आपके दिमाग में आएगा ना कि भाई डीके धीरज सर का ही सेशन Reasoning में क्यों देखा जाए, भाई क्यों देखा जाए डीके धीरज सर का सेशन Reasoning में? तो आपको बताता हूं क्यों देखा जाए डीके धीरज सर का सेशन Reasoning में। तो सबसे पहली चीज तो यह कि आपको यहां पे यह दिख रहा है, अब क्यों सेशन देखा जाए भाई Reasoning के लिए, यही क्लास क्यों करें? तो लो भाई क्यों करें, अभी सीएचएसएल में जैसा पढ़ाया वैसा ही सवाल आया, ये प्रूफ के साथ है, मेरा वीडियो पड़ा हुआ है पहले का, और आप जाके सीएचएसएल का एग्जाम का पैटर्न देख लो पूरा का पूरा। आगे आते हैं, प्रत्येक टॉपिक से सवाल रहता है और कॉन्सेप्ट के साथ मैं आपको ये सवाल सब कुछ बताने वाला हूं कॉन्सेप्ट के साथ। फिर देखो आगे क्या है, प्रीवियस ईयर से भी पूछे गए सवाल, उसके साथ साथ नए पैटर्न कि कहीं खेला हो बे खेला ना हो जाए, उसके लिए ये भी चीजें कराता हूं। मेरी पूरी कोशिश है भाई सभी सवाल यहीं से आए, एकदम दिल से कह रहा हूं, दिल से कह रहा हूं, दिल से कह रहा हूं कि पूरी कोशिश दम लगा देता हूं क्वेश्चन सेट करने में, पूरे प्रीवियस ईयर की एनालिसिस, क्या ट्रेंड चल रहा है, चेंज होके क्या क्या हो सकता है, हर एक चीज नया नया लॉजिक क्या हो सकता है, पूरी जिम्मेदारी के साथ भैया क्लास चलती है। तो आप सभी लोग आ जाइए भाई, एक बार लाइक एंड शेयर करिए। और डेली ट्वेंटी सवाल, आप समझ रहे हो, डेली 25 से 30, आज तो 26 27 सवाल लेके आया हूं। तो डेली अगर आप 25 26 सवाल, मतलब 25 से 30 के बीच में सवाल करते हो, एक महीने भी कर लिए तो 1000 प्लस सवाल हो जाएंगे भाई मेरे, और ताबड़तोड़ अंदाज में हो जाएंगे। तो क्या तैयार है? एक बार कमेंट में बता दीजिए भाई सबसे पहले सवाल के लिए। लाइक एंड शेयर करके दबा दिए सभी लोगों ने लाइक एंड शेयर का बटन, क्योंकि बाद में फिर पढ़ते समय दिक्कत होगी। तो जितने लोग जुड़े हैं अभी एक बार लाइक एंड शेयर कर दिए तो एक बार बताइए कि यस सर, थम्स अप, एक बार लिख दीजिए थम्स अप, जल्दी से आ जाए भाई कि हाँ सर तैयार सबसे पहले सवाल के लिए, फटाफट भाई। और तैयारी, सबसे पहला सवाल सौ बच्चे तो आ जाए सबसे पहले भाई, अस्सी नब्बे पे चल रहे हैं हम लोग। एक बार जल्दी से लाइक एंड शेयर करिए, बच्चे जुड़ जाए सबसे पहले सवाल के लिए। तैयार है आप सभी लोग? बोलो भाई, रुकना मना है और जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं मेरे मित्र, है ना। तो जल्दी से आइए भाई एक बार। गुड मॉर्निंग, तैयार है भाई? थम्स अप, थम्स अप भाई, रेडी? कॉपी कलम लेके तैयार है ना? रेडी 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 भाई, तैयार? तो ये लीजिए आपके स्क्रीन पे सबसे पहला सवाल आता हुआ। जी हां, आने लगा है। यस सर, यस सर, जी सर, जी सर, जी सर। तो ये रहा आपके स्क्रीन पे सबसे पहला सवाल। देखते हैं, नमो इज कोडेड, फिर नमो आ गया, अरे बाबा। Namo is coded as 11, Pappu is coded as 26। क्या हुआ है? Sumo is coded as what? इन नमो, पप्पू, सुमो नाम तो सुना सुना लग रहा है, लेकिन आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा ये एक बार देखना है कि नमो को, नमो को क्या लिख रहा है भाई? 11 लिख दे रहा है। एक बार आंसर लगाओगे क्या? लगा रहे हो क्या आंसर? बोलो भाई। और जिस दिन, एक गाना भी चल रहा है, जिस दिन आदत, पता नहीं क्या है, तो एक बार जल्दी से बता दो इसका आंसर क्या होगा। एकदम एंजॉय करके पढ़ना, टेंशन नहीं। मैं हमेशा कहता हूं सीरियस नहीं रहिए, कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए। सीरियस हो गए अरे पगलाए हुए, ना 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 ना, वो सब नहीं चाहिए। सर जीतने आए और जीत के जाएंगे। ये देखो राहुल भाई की बात जबरदस्त। चलो, Namo is coded as 11, Pappu is coded as 26, then what will be the code for Sumo? Sumo को क्या लिखेंगे भाई? जल्दी से एक बार बताओ जबरदस्त तरीके से। नमो को 11 लिखा जाता है, पप्पू को 26 लिखा जाता है, तो सुमो को क्या लिखा जाएगा? किसी का आंसर नहीं आ रहा अभी तक भाई, ये गलत बात है, गलत बात है। देखो कैसे आंसर आने वाला है। नमो, नमो, नमो को 11 कैसे लिख रहा है? तो अब देखो, अब कैसे दिमाग में आएगा। सबसे पहले 14 1 15, 15 3 18 10 28 और 15, तो 28 29 30 31 33 और 10 43, यहां 11 है, कुछ लग नहीं रहा लॉजिक, मतलब सबको जोड़ रहे तो आ नहीं रहे। 43 4 3 7 भी नहीं होगा, क्या करें? अब वॉवेल कंसोनेंट एक बार देख लेते हैं इसमें। देखो ये सारी चीजें एकदम जबरदस्त तरीके से दिमाग में चलनी चाहिए। वॉवेल कंसोनेंट, तो कंसोनेंट है एन और एम, तो एन का वैल्यू होता है 14। देखो एन ऐसे लिखते हो ना, पहले वाले लाइन को ऊपर कर दो और लास्ट वाले लाइन को नीचे, देखो ये 14 हो गया। याद नहीं करना है प्लेस वैल्यू, एन का 14, एम का प्लेस वैल्यू, तो एम ऐसे लिखते हो ना, उसके नीचे एक लगा दो, देखो 13 हो गया, तो 13 और 14 ये 27 होगा। अगर केवल कंसोनेंट को हम जोड़ रहे हैं तो क्या आ रहा है 27, और अगर केवल वॉवेल को जोड़े तो ए का प्लेस वैल्यू 1, ओ का 15, तो 15 और 1 क्या हो गया 16, तो 27 माइनस 16 मतलब वॉवेल और कॉन्सोनेंट का डिफरेंस आ रहा है। देखो एक बार लॉजिक जबरदस्त आपको मिला होगा कि एक सवाल पे इस तरीके से भी लॉजिक आ सकता है कि वोवेल और कंसोनेंट का डिफरेंस क्या यहां है, तो 16 16 दूनी 32, 16 3 48, पी का वैल्यू 16 होता है तो 48 हो गया यहां पे कंसोनेंट को जोड़ने पे, और अगर आप वोवेल जोड़ेंगे तो 21 और 1 22, तो 48 माइनस 22, 8 में से 2 गया 6, 4 में से 2 गया दे 26। अब सुमो नहीं निकलेगा क्या? बोलो भाई, सुमो नहीं निकलेगा क्या? बोलो। एस का 19, देखो एस का प्लेस वैल्यू कैसे याद रखना है, ऐसे करके एक लगा दो, देखो ये 19 हो गया, एम में एक नीचे लगाओगे 13 हो जाएगा, तो 19 और 13 तो 9 3 12 के 2 हासिल 1 1 1 2 और 1 3 32, 21 और 15 जोड़ दो, यू का 21 और ओ का 15, तो 5 1 6 और 2 1 3 36, 36 और 32 का डिफरेंस कितना होगा 4, ऑप्शन नंबर डी में है भाई। क्लियर है या नहीं बोलो भाई? ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ था 4। बताओ मजा आया कि नहीं? सबसे पहला सवाल धागा खोल चुका है भाई सभी लोगों का, जबरदस्त जबरदस्त। और आज होगा तांडव, देखो अभी क्या होता है। अगला सवाल, अगला सवाल है आपके सामने कि विषम की पहचान करे। इस चार में से तीन का एक ग्रुप बनेगा और कोई एक अलग होगा, उसको पकड़ के बताइए कि कौन अलग होने वाला है। एक बार जबरदस्त तरीके से आंसर आना चाहिए भाई। 864, 324, 535, 648, क्या होगा आंसर? और एक बार दबा के लाइक एंड शेयर कर दो भाई सभी लोग, लाइक एंड शेयर रुकना नहीं चाहिए। 864, 324, 535, 648, क्या होने वाला है एक बार आंसर। लाइक एंड शेयर में कोई कमी नहीं चाहिए भाई, जल्दी से 200 का आंकड़ा पार होना चाहिए। 150 बच्चे देख रहे हैं लगभग हमें, और एक बार लाइक तो कर दो भाई, 130 लोग देख रहे हो, लाइक करो। गुरु दक्षिणा है भाई, मैं बार बार बोलूंगा नहीं, गुरु दक्षिणा है। डीके धीरज सर से कुछ फ्री में पढ़ के नहीं जाएंगे, गुरु दक्षिणा दिया है, क्या किया है, लाइक का बटन दबा दिया है और एक बार कॉपी लिंक करके शेयर कर दिया है चारों तरफ। तो एक बार जल्दी से देखिए यहां पे क्या आंसर होने वाला है। 535 भी लगा रहे हैं कुछ लोग, डी भी लगा रहे हैं, 648, सी भी लगा रहे हैं, मतलब 535 है, और ए भी लगा रहे हैं। देखो यही यही ए वाले जितने लोग हैं, संभलना बचना बचना मेरे भाई, संभल के चलो ए भाई, जरा देख के चलो। कैसे देखो, कुछ लोग ऐसे लगाते हैं कि 8 64 ये स्क्वायर है, यही अलग है, बात बाकी नहीं है। ऐसे नहीं बनाते क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन दोस्त, ऐसे नहीं बनाते, और पकड़ के नहीं निकालते। तीन का एक ग्रुप बनेगा और इसमें जो चौथा होगा वो शामिल नहीं होगा, वो आंसर होगा। ऐसे और नहीं छांट देना, यहां पे ध्यान देना, क्यों और नहीं छांटना, देखो ये दिखेगा, यही है ना, लुभावन लग रहा है 864, यही अलग है और नहीं, ना ना ना, हमें यहां और नहीं ढूंढना है। तीन का ग्रुप बनेगा, उसमें चौथा नहीं आएगा, वो आंसर होगा। तो यहां देखो 8 से 64 गुना 8 हुआ, देखना 3 से 24 गुना 8 हुआ, 5 से 35 गुना 7 हुआ, 6 से 48 गुना 8 हुआ। देखो यहां भी गुना 8, यहां भी गुना 8, यहां भी गुना 8, आंसर ये हो जाएगा आपका 535। बोलो भाई क्लियर है? चलो अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है, ओ my God, आज बेहतरीन सवाल का कलेक्शन है मेरे भाई, बस बने रहना, यहां तो दिल खुश हो जाएगा, ऐसा लॉजिक है आपके पास। देखते हैं कौन इसका सबसे पहले जवाब लगाने वाला है। देखे भाई एक बार जबरदस्त तरीके से आंसर आना चाहिए आप सभी लोगों का। ये क्या कर रहा है, बी सी डी को 27 लिख रहा है। ओहो, अब देखो Reasoning वाला दिमाग क्या कहता है, Reasoning वाला दिमाग 27, 3 का क्यूब है, देखो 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 3 का ये क्यूब है, 40 क्यूब नहीं है, बस तुरंत Reasoning वाला दिमाग फेल। अरे बाबा ये क्या हो गया, ये तो 40 भी नहीं है भाई क्यूब। अब एईडी का कोड क्या होगा ये निकालना है हमें, क्या किया जाए भाई। और अनिल कह रहे दबा के लाइक एंड शेयर ठोक दो भाई जल्दी से, एक बार फटाफट देखते हैं यहाँ क्या आंसर होने वाला है। बीसीडी को 27, एबीसीडी को 40, तो एईडी को क्या लिखा जाएगा? एक बार जल्दी से एक बार आंसर बताइए और लाइक करिए भाई जल्दी से। सेशन लाइक एंड शेयर होते रहना चाहिए भाई, आप लोग लाइक एंड शेयर में कंजूसी कर दिए हैं, ये दिक्कत है। चलो देखो क्या है, बीसीडी को 27 लिखा हुआ है। भी देखो अभी गला पूरा फंस चुका है, कल भी क्लास लिया है, आज भी लिया है, पेड बैचेज भी चल रहे हैं 4-5। अभी देखो आवाज नहीं निकल रही, लेकिन क्लास होगी तो होगी, बस आप लोग एक बार सपोर्ट करते जाइए कि बिल्कुल सर क्लास चलती रहनी चाहिए, ऐसे ही धाकर तरीके से क्लास चलती रहेगी। लाइक एंड शेयर करिए भाई। अभी देखो यहां पे क्या होगा, सबसे पहले तो भाई यहां 27 हमें जबरदस्ती लाना है, ये हमें पता है। तो इधर लेटर इधर नंबर कैसे आएगा, तो भाई प्लेस वैल्यू पहले लिख दो, 2 सी का तीन, डी का चार। अब इन सब में कुछ ऐसा करो कमाल कि आ जाए सत्ताईस मेरे यार, इसमें कुछ ऐसा करो कमाल कि सत्ताईस आ जाए मेरे यार, तो क्या करोगे? जोड़ोगे तीन दो पांच और चार नौ, नौ तिया सत्ताईस, ओ हो हो, चार तीन सात दो नौ, और नौ में अगर तीन से गुना कर दो तो सत्ताईस हो जाएगा। अगर यहां देखो तो एक दो तीन चार, चार तीन सात दो नौ और एक दस, दस और यहां चालीस, मतलब यहां गुना चार हो रहा है, यहां गुना तीन हुआ, यहां गुना चार हुआ, तो सीरीज तो है नहीं। यहां गुना ओ ये देखो यहां गुना तीन क्यों हो रहा है, क्योंकि इसमें तीन लेटर था। यहां गुना चार क्यों हुआ, क्योंकि इसमें चार लेटर है। तो जोड़ दो एक पांच एक छह और चार दस, इसका प्लेस वैल्यू जोड़ोगे दस आएगा, तीन लेटर है, गुना तीन कर दो, दस गुना तीन तीस आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बोलो भाई क्लियर है? अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं भाई। ओ my God, embedded का है ये, देखो एम्बेडेड फिगर, ये वाला जो आपको यहां दिख रहा है, ये जो आपको यहां पे ये खेला हो रहा है, ये किसमें शामिल है, जरा ध्यान से देखिए भाई और आंसर लगाने की कोशिश करिए कि ये किसमें शामिल होने वाला है। बोलो भाई किसमें शामिल है? एक बार लाइक एंड शेयर दबा के होते रहना चाहिए भाई, हर एक सवाल उड़ा के देंगे हम आप लोगों को, बस परेशान मत होना, एक बार दबा के लाइक एंड शेयर ठोकते जाइए और आगे बढ़ते जाइए। देखिए भाई अगला सवाल क्या होने वाला है, फटाफट आपका जवाब चाहिए हमें आप सभी लोगों से कि यहां इसका आंसर क्या होने वाला है, यह किसमें शामिल है भाई? किसी का आंसर भाई, किसी का आंसर बोलो भाई, किसी का आंसर आ रहा है या किसमें शामिल है? देखो सबसे पहली चीज तो ये कि ये जो दुनाली यहां बना रहा है, ये दुनाली, ये दुनाली हमें कहीं दिख नहीं रहा है क्योंकि ये सीधे लाइन से दुनाली है। देखो ये सीधे लाइन से दुनाली है, यहां मैं एक बार इसको इरेज करके आपको बता दूं कि ये सीधे लाइन से दुनाली है। देखो ये सीधा लाइन, ये सीधा लाइन, और ऐसे दुनाली बनाना है आपको, तो ये दुनाली कहीं है, सीधा लाइन वाला तो दुनाली हमें कहीं दिख नहीं रहा है, एकदम सीधा। देखो इसमें है दुनाली, तिरछा है, सीधा वाला दुनाली, सीधा वाला दुनाली आपको यहां भी नीचे देखो, क्योंकि रोटेशन तो करना नहीं हमें, यहां भी आपको सीधा दुनाली दिख नहीं रहा है। या देखो ओ, बन गया भाई, ये तो ऐसे ही बिना कुछ किए आंसर लगने वाला है ऑप्शन नंबर चार। देखो क्या है, आप जब ऐसे करके ऐसे जाओ, ऐसे जाओ, ऐसे जाओ, देखो यहां, यहां देखना मेरे भाई क्या हो रहा है, आप ऐसे आए, ऐसे आए, ऐसे आए, ऐसे आए, ऐसे गए, यहां से यहां तक तो हो गया, यहां से यहां तक तो हो गया, अब ऊपर फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर यहां से देखो ऊपर फिर ऐसे, फिर ऐसे, बन गया भाई। ऑप्शन नंबर चार is the correct answer. चलिए भाई अगले सवाल पे आते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या है। और ये तो एकदम लॉलीपॉप सवाल है, ये तो एकदम लॉलीपॉप सवाल है आपके सामने, जिसको आप उड़ा सकते हैं गर्दा गर्दा, एकदम धुआं धुआं कर दीजिए इस टाइप के सवाल को बनाते समय, क्योंकि बार बार इस टाइप के सवाल आपके एग्जामिनेशन में आते हैं और जबरदस्त तरीके से आते हैं। तो बोलो भाई यहां क्या आंसर होने वाला है। एक बार लाइक एंड शेयर रोक दियो तुम लोग, आज आज लाइक एंड शेयर रोक दियो। कल एक हजार प्लस गए थे हम लोग, आज भी जाएंगे। जल्दी से एक बार सभी लोग like and share. H A is to I, B E is to what, क्या होगा यहां पे आंसर? एक बार आप सभी लोगों का चाहिए जवाब भाई, क्या आंसर लगने वाला है भाई? एक बार दबा के लाइक एंड शेयर ठोको भाई, कहां हो? अब देखो एच और ए, आंसर क्या आ रहा है? डी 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 डी, ओ हो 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 हो। देखो एच और ए से आई आया, क्या थॉट प्रोसेस होना चाहिए। यहां दो लेटर, यहां एक ही आ रहा है, क्यों? तो प्लेस वैल्यू लिख के देखो आठ, ए का एक। अब यहीं पे आपकी जो है ना भौहें ऐसी तंज होनी चाहिए, अरे इक्यासी, नौ का स्क्वायर है, यहां नौ का नौ पे कौन आता है? आई। बी का दो, ई का पांच, प्लेस वैल्यू पच्चीस, पच्चीस किसका स्क्वायर है? पांच का, पांच पे कौन आता है? E. E is the correct answer, option number C. अगला सवाल, ये क्या हुआ? हाँ अगला सवाल पे आ जाइए भाई जल्दी से। यहां कह रहा है यदि 322 बराबर ए बी, ओ ओ ओ ओ ओ ओ क्या हो रहा है भाई? देख भाई देख, जल्दी से इसका आंसर लगाओ, क्या आंसर होने वाला है यहां पे, एक बार जल्दी से फटाफट बताइए आप सभी लोग भाई, क्या आंसर लगेगा यहां पे आप लोगों का। एक बार लाइक एंड शेयर होने, देखो 240-50 लोग देख रहे हैं और 119 लाइक हुआ है। बहुत दुख की बात है ये, बहुत दुख की बात है, खेद है कि 240, अब देखो तो 250 हो गए। इसको तो शेयर करते जाइए सेशन को और लाइक की संख्या बढ़ाते जाइए आप सभी लोग। चलो, यदि 322 बराबर ए बी, 233 बराबर ए एच, तो 281 बराबर क्या होगा? इसका अगर आंसर निकाल दिया तो भाई मजा आ जाए। बोलो क्या होगा, बोलो क्या होगा। देखो क्या हो रहा है, लॉजिक क्या चल रहा है, 322 बराबर ए बी, ओहो क्या हो रहा है, तीन गुना दो गुना दो, देखो तीन दूनी छह, छह दूनी बारह, बारह मतलब एक दो, देखो ए पे एक, दो पे बी आता है, गुना हो रहा है, तीन गुना दो गुना तीन, देखो क्या हुआ, दो तिहाई छह, छह तिहाई अट्ठारह, अट्ठारह मतलब एक और आठ, देखो आठ पे एच, ए पे एक, फिर यहां दो गुना आठ सोलह गुना एक तो सोलह ही आएगा, सोलह मतलब एक पे कौन आता है ए, छह पे कौन आता है एफ, ए और F is the correct answer, option number B लगा दीजिए भाई। क्लियर हो रहा होगा सवाल मेरे भाई यहां पे कैसे बन रहा है। और इसका तो इसका तो 99% नहीं 100% जुगाड़ है बनाने का, मतलब ऐसा सवाल आएगा तो बनेगा और उड़ेगा, बस देखना कैसे बनेगा और कैसे उड़ेगा। उसके लिए बस आपको यहां पेशेंस रखना है थोड़ा सा। आप देखिए आपसे सवाल ये कैसे बनेगा, कह रहा है बीसी, फिर दे दिया डैश, फिर बी डैश, क्या होगा, इसको पूरा करना है, किस तरीके से बनेगा, एकदम जबरदस्त इसका आंसर लगाने का तरीका है। पहले एक बार आप सभी लोगों को देख लिया जाए कि आप लोग इसका आंसर क्या लगा रहे हैं। जल्दी से एक बार आप सभी लोगों का आंसर चाहिए भाई हमें यहां पे, क्या आंसर लगा रहे हो यहां पे भाई सभी लोग, फटाफट एक बार देखो। शेयर एंड लाइक तो रुकना नहीं चाहिए, शेयर एंड लाइक तो आप सभी लोगों का रुकना नहीं चाहिए भाई, फटाफट लाइक एंड शेयर करते जाइए और आगे बढ़ाते जाइए सेशन को, रोकना मना है, रुकना मना है। जल्दी से मेरे भाई, जल्दी से एक बार बताओ अब इसका आंसर क्या लगाने वाले हो। देखो कैसे, इसका बेसिक तरीका क्या है, दिमाग खोल के रखो, दिमाग खोल के रखो कैसे बनेगा। देखो यहां पे कितने लेटर से एक बार काउंट करो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह लेटर हैं। इसका मतलब दो दो का बन सकता है, तीन तीन का बन सकता है, चार चार का और छह छह का भी बन सकता है। अभी देखेंगे बी और सी यहां है, यहां भी बी और सी, और यहां ए पे इंड हो रहा है, ए पे खत्म हो रहा है और बी से शुरू हो रहा है। तो देखो यहां भी बी से शुरू है, ए पे खत्म है, तो हो सकता है बी से यहां शुरू हो रहा है तो तीन तीन का बनाए तो बी सी ए हो सकता है। देखो कैसे लॉजिक लगा कि ए पे खत्म है और बी से शुरू है, तो अगर तीन तीन का बनाओगे तो यहां से भी बी से शुरू है, फिर यहां बी से शुरू है, फिर यहां बी से शुरू हो सकता है। तो देखो B C A B C A B C A B C A, तो आंसर क्या बनेगा, ए सी डबल ए। किसमें है ए सी डबल ए? इसमें नहीं है, इसमें है, इसमें नहीं, इसमें नहीं। ऑप्शन नंबर सी लगा दो आंसर भाई। अरे जबरदस्त जबरदस्त। अगला सवाल, कह रहा है वाटर इमेज क्या होगा, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो। कह रहा है एम आई के बी ऐसे है, अब इसका वाटर इमेज क्या बनेगा जरा ये बताओ। एम आई के बी ऐसे लिखा है, इसका कल देखो, कल था मिरर इमेज, आज है वाटर इमेज। ध्यान से देखते हैं पहले आप लोग क्या आंसर इसका लगाते हो, फटाफट एक बार आंसर लगाओ इसका। जबरदस्त और मजेदार सवाल है आपके सामने मेरे दोस्त। अब एक बार जबरदस्त तरीके से खतरनाक एंगल से आंसर निकालिए इसका क्या होने वाला है। सभी लोग भाई यहां जय हिंद भाई, जय हिंद बोलो भाई, यहां क्या आंसर है? अभी 300 पार कराओ जल्दी से, 290 पे कांटा अटका हुआ है, 300 पार तुरंत होना चाहिए भाई, जल्दी से बोलो यहां क्या आंसर होने वाला है। डब्ल्यू बी आई के है क्या, डब्ल्यू आई के बी होगा क्या, क्या आंसर होगा भाई? यहां पे बी लगा रहे हो क्या? बी आंसर पक्की बात है? बोलो भाई पक्की बात है कि बी आंसर चलेगा यहां पे? बिल्कुल चल सकता है, लेकिन देखते हैं पहले कि है और क्या हो रहा है। देखो एम आई के बी, एम आई के बी, अभी देखो वाटर इमेज क्या होता है, उल्टा हो जाता है। जैसे ए का वाटर इमेज क्या बनेगा, तो सीधे टीकी पकड़ के नीचे कर देती है, तो ये ऐसे बनता है ए का वाटर इमेज। एम आई के बी है तो एम आई के बी अगर ऐसे लिखा हुआ है, एम आई के और बी लिखा हुआ है, तो इसका वाटर इमेज सीधे उल्टा होगा, तो एम क्या बन जाएगा, डब्ल्यू, आई तो आई ही रहेगा, उल्टा होगा तो आपको पता नहीं चलेगा, के भी के ही रहेगा और बी भी बी ही रह जाएगा, तो W I K B is the correct answer, option number B. बोलो भाई क्लियर है? अगला सवाल आते हैं अब। ये नहीं बनाए तो क्या बनाए, ये नहीं बनाए तो क्या बनाए? कह रहा है नमक है, काली मिर्च है, मिर्च है, धनिया है, कौन अलग है? अरे बाबा ये सवाल क्यों पूछ दिया मैंने भाई। यानी देखो, अच्छा नमक से याद आया, जब इस नमक की बात करते हो ना, जैसे हम लोग बैचलर जब पढ़ते थे, जब हम लोग हॉस्टल में रह रहे थे, पढ़ रहे थे, तो उस समय देखो घर में क्या होता है, एक परफेक्शन होता है। मम्मी को देखो, मम्मी को या दीदी को देखो, जब सब्जी वगैरह बन रहा है, जब सब्जी वगैरह बन रहा होता है तो क्या होता है, आप जैसे हम और आप हॉस्टल में रह रहे हैं, सब्जी बना रहे हैं मान लो, ठीक है। अब नमक हम लोग कैसे डालेंगे, हम लोग नमक कैसे डालेंगे, ज्यादा तो नहीं होगा, फिर इस चला के थोड़ा देखेंगे, थोड़ा और डाल देते देखते हैं, रिस्क है। लेकिन मम्मी उम्मी को देखो नमक डालते हुए सब्जी में, ऐसे ऐसे ढक्कन खुलता है इधर, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, हाँ तुम जा रहे हो क्या, हाँ मार्केट जा रहे हो, हाँ सरफ लेते आना, सरफ लेते आना, नमक डाल रही है, सरफ लेते आना, ठीक है ठीक है ठीक है, लेते आओ सरफ, और ऐसे सब पड़ गया सब्जी, और वो सटीक हो जाता है, ना ज्यादा ना कम। ये होता है परफेक्शन लेवल। आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा परफेक्शन लेवल होगा होना होगा तो चाय में चीनी का होगा कि चीनी कितना डाल दें, लेकिन देखो ये परफेक्शन लेवल है, इतने दिन से खाना बनाते बनाते आदत हो गया। लेकिन आप और हम क्या करेंगे, जब नमक डालेंगे तो ऐसे से डर डर के डालते हैं, तो यहां पे आंसर क्या होगा, नमक ही आंसर हो जाएगा। क्यों, बाद बाकी सब मसाला है लेकिन नमक मसाला नहीं है। अगला सवाल लो भाई, इंट्रोगेटिव मार्क के जगह क्या आने वाला है, यहां पे आपको बैठाना है, क्या आएगा। और एक जबरदस्त सवाल है भाई, मजा आ जाएगा आपको, बस ये देखो कैसे बनेगा ये सवाल।
ये एक बार सवाल आप देखो और बताओ इसका आंसर क्या लगाने वाले हो। Three nine twenty seven, five twenty five interrogative mark, two four eight, क्या होगा इसका आंसर? एक बार लाइक एंड शेयर रुकेगा क्या? लाइक कर दो भाई एक बार। तीन, साढ़े तीन सौ लोग देख रहे हो और एक सौ छियासठ लाइक किया है। अरे बाबा रे बाबा, मतलब कितना धोखा है भाई, जीवन में धोखा ही धोखा है। चलो बोलो भाई यहां क्या होगा? Three nine twenty seven, two four eight. देखो देखते ही आपको पता चले, देखते ही आपको पता चले क्या कि ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है। ध्यान से, ये Reasoning वाला दिमाग कहता है ये क्यूब है, ये भी क्यूब है। क्या है भाई? और भी लग सकता है लॉजिक। देखो अरे एक तो आसानी से बनेगा, नौ गुना तीन सत्ताईस, पांच गुना पच्चीस एक सौ पच्चीस, दो गुना चार आठ, तो एक सौ पच्चीस करेक्ट आंसर बी तो है ही भाई, ये तो लॉलीपॉप था। अगला सवाल, इंट्रोगेटिव मार्क के जगह क्या आएगा? ये नहीं बनाए तो समझ लेना अभी कुटा कटा जाओगे सभी लोग। ये बनना चाहिए भाई, ये एकदम लॉलीपॉप सवाल आपके सामने रख दिया मैंने कि यहां इंट्रोगेटिव मार्क के जगह कौन आएगा। जैसे ये चला है वैसे ही इसको भी चलाइए, और यहां क्या होगा एक बार बताइए तो जरा सा। देखो भाई मजेदार सवाल है, एक बार उड़ा दो, गर्दा उड़ा दो इस सवाल का फटाफट। देखो क्या आंसर होने वाला है आप सभी लोगों का यहां पे, जबरदस्त तरीके से आप यहां लगा सकते हैं आंसर को। क्या आंसर होगा यहां एक बार जल्दी से बताओ सभी लोग, एक बार आंसर यहां क्या होने वाला है एक बार बताओ। और लाइक एंड शेयर रोक दियो मेरे भाई, लाइक एंड शेयर एकदम रोके हुए हो तुम लोग। एल ट्रायंगल स्क्वायर, क्या लगा रहे हो आंसर यहां? बी लगा रहे हो क्या? बी आंसर होगा? अरे ना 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 ना, ऐसे मत करो, ऐसे मत करो। देखो क्या आंसर हो रहा है, एल ट्रायंगल और यहां स्क्वायर है। अब आगे देखते हैं क्या होने वाला है आप सभी लोगों का आंसर, एक बार देखेंगे भाई, बिना देखे काम कैसे चलेगा। तो देखो यहां आंसर क्या होने वाला है, एल है, ट्रायंगल है, स्क्वायर है, ये, ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है भाई यहां पे? बोलो मेरे भाई, यहां आंसर क्या लगाओगे आप लोग? तो यहां देखो क्या हो रहा है, देखो क्या हो रहा है, एकदम प्यार से बउआ बउआ देख लो, देख लो बउआ कैसे बनेगा। देखो एक दो, दो लाइन है, इसमें कितना स्ट्रेट लाइन है, एक दो तीन, तीन लाइन से बनेगा। इसमें कितना लाइन है, एक दो तीन चार लाइन है। ध्यान से देखना, ध्यान से। इसमें कितना है, एक दो तीन चार। इससे क्या सीखे, इसमें दो लाइन, इसमें तीन लाइन, इसमें चार लाइन, बढ़ रहा है एक एक लाइन। यहां देखो इसमें चार लाइन हो गया, एक दो तीन चार, ठीक। इसमें एक दो तीन चार और पांच, पांच लाइन आ गया, मतलब आगे छह लाइन वाला। तो इसमें तो एक दो तीन चार, इसमें पांच ही लाइन है, इसमें एक दो तीन चार पांच छह। आंसर लगाइए ऑप्शन नंबर टू। बोलो भाई क्लियर होगा ये आप सभी लोगों का। फोर कौन लगा रहा है, पकड़ो उसको, कौन है फोर वाला भाई? ये वायरस कौन फैला रहा है फोर का? टू आंसर लगाइए टू। अगला सवाल, ये देखो, ये तो एकदम आसान है, इजीएस्ट सवाल है, एकदम इजी सवाल है मेरे भाई, ये नहीं बनेगा, अपने आप सर फोड़ लोगे तुम। कहोगे कि अरे जब मैं इसका लॉजिक बताऊंगा आप हंसोगे रोओगे, कहोगे कि ये क्या कर रहे हैं हम भाई, ये सवाल तो बनना ही चाहिए हमसे, क्यों नहीं बन रहा ये सवाल। तो ये देखो एक बार सभी लोग, क्या आंसर इसका लगने वाला है आप सभी लोगों का, जल्दी से एक बार बताओ मेरे भाई क्या आंसर इसका लगेगा। AD is equal to BC नहीं बनाना, अपने सर पैसे मारोगे हथौड़ा, कहोगे कि अरे बाबा रे बाबा ये कैसे नहीं बना सर हमसे, ये वाला ये सवाल है। इसीलिए देखो एकदम इजीएस्ट, इजीएस्ट एकदम मतलब वैल्यूलेस सवाल है एकदम।
बोलो यहां क्या आंसर लगा रहे हो इसका? इसका आंसर आपका क्या लगने वाला है ये एक बार बताओ भाई सभी लोग, फटाफट फटाफट जवाब चाहिए। AD is equal to BC कह रहा है, AD is equal to क्या कह रहा है? बीसी। ये नहीं बना, चार वाले को पकड़ के कूटो कह रहा है कोई। ठीक है ठीक है ठीक है, चलो देखते हैं यहां पे क्या है। एडी बराबर बीसी, देखो कैसे बन रहा है, कितना मतलब मजेदार घुमाया गया है सवाल को। आप सोचेंगे कुछ और होगा कुछ और, देखो कैसे। एडी है तो एडी के बीच में कौन आएगा? बीसी आएगा। ना समझे, ना समझे तो ये लो, एडी है तो ए के बाद क्या आएगा? बी, और बी के बाद क्या आएगा? सी और फिर डी। अब देखो एडी था तो एडी था, उसके बीच में कौन है? बीसी, तो AD is equal to BC. DG है तो डी के बाद क्या होता है? डी ई एफ जी, तो यहां पे क्या लिखा है? डीजी, डीजी, इसके बीच में क्या है? ई और एफ, तो ई और एफ। अब देखो बी और ई है तो बी और ई है, बी के बाद क्या आता है? सी डी ई, तो बी और ई लिखा है यहां, तो इसके बीच में सी और डी है, आंसर लगाओ सी और डी। बोलो नहीं बना होगा ना तो रोओगे, कहोगे अरे बाबा अरे बाबा ये सवाल हमसे क्यों नहीं बना। ये आपका एकदम टेंशन हो जाएगा कि भाई ये सवाल हमसे बना क्यों नहीं, ये सवाल तो बनना चाहिए था हमसे। ये सारी चीजें आपके साथ होने लगेंगी। चलिए अगले सवाल पे आ जाते। और यहां तो एक जबरदस्त ट्रिक भी बताऊंगा, यहां आपको एक Maths का ट्रिक बता दूंगा मैं, देखना। 101 is to एक सौ दो जीरो एक, एक सौ सात is to what, बताओ भाई क्या आंसर होगा। बने रहना बस, आपको देखो एक नया चीज बताने वाला हूं यहां पे, बस बने रहना हमारे साथ। जबरदस्त चीज यहां आपको मैं सेट करके देने वाला हूं, देखना क्या सेट करूंगा वो पहले आप देख लेना। यहां मतलब हवा में बात नहीं करते हैं भाई, आपका भाई हवा में बात नहीं करता। ये गला जो फट रहा है ये ऐसे ही नहीं फट रहा है, ये मेहनत का कमाल है भाई। रात भर बैठ के क्वेश्चन सेट होता है, दिन भर बैठ के क्लास होता है। रात मैं तीन चार पांच घंटे सो रहा हूं कुछ दिन से, लेकिन ये एक डेढ़ महीने अगर मेहनत कर दिया ना आप लोगों के लिए SSC MTS के लिए, तो वही जब पचास सौ बच्चे का फोन आता है ना, सर सर बस रोंगटे खड़े हो रहे हैं भाई मेरे, रोंगटे खड़े हो रहे हैं, ये वाली सीन होती है। तो इसके लिए त्याग तपस्या दोनों साइड से चाहिए। मैं इधर से मेहनत कर रहा हूं, आप उधर से जोर लगाए रहिए, लाइक एंड शेयर करके आगे बढ़ाते जाइए इस कारवा को जबरदस्त तरीके से। देखते हैं यहां क्या होने वाला है। अब 101, 101 का अगर स्क्वायर करोगे तो ये होगा, ध्यान देना, तो 101 का स्क्वायर करोगे तो ये मतलब 101 गुना 101, तो देखो 101 गुना 101, जो भुच्चर आदमी होता है वो कैसे बनाता है उसको, मतलब भुच्चर मतलब समझ रहे हो, मतलब नर्सरी लेवल, नर्सरी, भुच्चर ज्यादा एरोगेंस आ जाएगा। नर्सरी क्लास का आदमी ऐसे बनाता है, नर्सरी मीडियम, ये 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 और जोड़ दिया, ये नर्सरी क्लास वाला है, ये नर्सरी क्लास वाला मेथड है, ऐसे बनाता है 101 गुना 1। अब तुमको मैं लीजेंड क्लास दिखाता हूं। अब लीजेंड लोग जो होते हैं, ये नर्सरी वाला था, लीजेंड जो लोग जो होते हैं, जो लीजेंड होते हैं अपने आप को मानते हैं, वो कैसे बनाएंगे, एक ही लाइन में कर देंगे, या ये ये ऐसे ऐसे, फिर ऐसे ऐसे, फिर ऐसे ऐसे ऐसे, फिर ऐसे ऐसे, पूरा काम गद किचन करके एक ही लाइन में निकाल देंगे आंसर। ऐसे हो गया आपका आंसर, ठीक। अब जो अल्ट्रा लीजेंड होगा, जो क्या होगा, अल्ट्रा लीजेंड, वो कैसे बनाते हैं सवाल को वो देखना। ये अल्ट्रा लीजेंड वाले सवाल पे आ रहे हैं, अल्ट्रा लीजेंड वाले लोग कैसे बनाते हैं सवाल को वो देखना। 101 गुना 101 है ऐसे लिखा हुआ है, वो कुछ नहीं करेगा। 100 से ये कितना ज्यादा है एक, ये भी कितना ज्यादा है एक, तो एक और एक दो, दो संख्या में लिखना है तो वो लिख देगा दो, और 101 में एक जोड़ दो तो 102, यही होगा आंसर। वो ऐसे करके खर्च, सॉरी एक इकाई एक गुना एक करोगे तो एक ही होगा ना, एक गुना एक करोगे एक होगा, तो ये हो गया, वो अल्ट्रा लीजेंड हो गया खट से। देखो अल्ट्रा लीजेंड क्या किया, अब 107 गुने 107 करना है। अब आपको क्या करना है, 107 गुना 107। अब आप देख लो किस बेर से करोगे, क्या आप नर्सरी से करोगे, लीजेंड के तरीके से करोगे या अल्ट्रा लीजेंड वाला करोगे। तो देखो ये सात ज्यादा ये सात ज्यादा, गुना कर दो तो सात सते उनचास, दोनों सात सात ज्यादा है, सात सते उनचास, और 107 में सात जोड़ दो तिरछा तो 114, यही आंसर आ जाएगा आपका। देख लो एक सौ सात, एक सौ चौदह उनचास किसमें, option number D is the correct answer. देख लो भाई, क्लियर है, क्लियर है मेरे भाई? ये बताओ आपसे सर बात हो सकता है राजेंद्र भाई, क्यों नहीं हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। आप बिहार अड्डा 247 एक टेलीग्राम चैनल है, वहां पे जुड़ जाइए, वहां मैं ऐड हूं, वहां आप मैसेज कर देना कि डीके सर आपसे बात करनी है। बिहार अड्डा 247 टेलीग्राम चैनल है। चलिए अगला, ये देखो क्या है, ये कह रहा है कि उस विकल्प, और रे भाई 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 ये तो मजा आ जाएगा, 500 जल्दी कराओ सब लोग, 500 प्लस वॉचिंग कराओ, एक बार शेयर करो सभी लोग, लाइक तो कर दो यार। 470 80 लोग देख रहे हो और 244 लाइक है, मतलब कोई भी देखेगा कहेगा यार डीके खड़ा पड़ा रहा है, लग रहा है कुछ लॉजिक कुछ दे नहीं पा रहा है ये, तो क्या नाम हंसाना है भाई का, भाई का नाम हंसाओगे मेरे भाई, हैं? इतना मेहनत किया जा रहा है, एक बार लाइक एंड शेयर करिए सभी लोग भाई। चलिए चलो, एमटीएस में आएगा, मैं गारंटी दे रहा हूं, सेशन लगातार करते रहिए, जो भी कराऊंगा उससे नीचे आएगा, ऊपर कभी नहीं जाएगा, ये गारंटी ले रहा हूं, यूट्यूब पे देख लेना। जिस लेवल का क्वेश्चन मैं करा रहा हूं उससे हमेशा नीचे आएगा, ऊपर कभी नहीं जाएगा। बस बताइए भाई यहां पे क्या आंसर होने वाला है। थ्री है, नाइन ट्वेंटी सेवन है, फोर है, व्हाट क्या होगा? तो आप लोगों का आंसर आने भी लगा है, बहुत सही बहुत सही। देखो अब तुम क्या देखोगे, तीन ही बउआ है, लकड़ी वाला आदमी है एकदम, लीची का पेड़ है एकदम पतला दुबला, तीन, ठीक, और ये 927, बाप रे, ये तो सिम्मर का पेड़ मोटाया हुआ कांटा उटा निकला हुआ है, तो ये तीन और 927 इतना बड़ा कैसे आ जाएगा? तो देखो अब यही दिमाग लगाना था कि जरूर कुछ ना कुछ गुना उना किया है, बिना स्क्वायर क्यूब और गुना के तीन से 927 कभी संभव नहीं है। तो ये बैठ के रोने से नहीं होगा। देखो क्या हो रहा है, ये पार्जिंग करके देखिए, तीन है यहां नौ है, तो लगना चाहिए ये तीन का स्क्वायर है नौ, फिर लगना चाहिए कि यहां तीन है तो तीन का, ये क्या हो रहा है भाई, ये पीछे आगे काहे कर रहे हो भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ये था क्या, ये तो पीछे ही भाग रहे हैं हम लोग, आओ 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 और आओ, हाँ ये और आओ आगे, देखते जाओ।
देखो तीन से आ? ऐसा कैसे भाई मेरे, भाई मेरे रुक जा, गुस्सा ना, गुस्सा ना, प्लीज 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 प्लीज, जय हो। चलो तीन से 927 कर रहा है, तो देखो ये तीन का एक बार स्क्वायर करोगे नौ आएगा, और तीन का एक बार क्यूब करोगे 27 आएगा, चार का एक बार स्क्वायर करोगे 16 आएगा, चार का एक बार क्यूब करोगे चौसठ आएगा, सोलह चौसठ is the correct answer, option number D में रखा हुआ था। चलिए भाई अगले सवाल पे आते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या है। जल्दी से एक बार 500 पार हो जाए। ये क्या है, ये क्या है भाई, ये नहीं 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 बेईमानी नहीं चलेगी, ऐसे ऐसे सवाल ले देते हैं सर कि कुछ समझ में नहीं आता, क्या करें। आएगा आएगा, और जब समझ में आएगा तो मजा आ जाएगा। देखो इसका लॉजिक क्या होने वाला है, मजेदार लॉजिक यहां आपका है भाई, जबरदस्त लॉजिक सेट हो रहा है। देखो क्या होगा, मतलब आपको मजा आ जाएगा, एंजॉय एंजॉय। हमारे साथ एक सर पढ़ाते थे जब ऑफलाइन में, तो वो कहते थे एंजॉय। जब आपसे कुछ उनसे कुछ कहने जाते मजाक में, और सर क्या हाल है, एंजॉय। तो भाई एंजॉय करिए इस सवाल को, देखिए क्या होने वाला है यहां पे आंसर। आंसर देखो, यह मजा आएगा आपको जब इस सवाल को सॉल्व करोगे। आज तीसरा दिन है बेटा, आज बाबू मेरे भाई अनिल तीसरा दिन है आज। हाँ डेली आना है तीन बजे, Reasoning की क्लास चलती है, ताबड़तोड़ बैटिंग चलती है भाई। तो यहां बताओ क्या आंसर होगा, चौसठ is equal to चौरासी, सात सौ उनतीस is equal to दो सौ उन्यासी, तो चालीस छियानवे को क्या कहेंगे ये कह रहा है भाई। तो आपका क्या आंसर आएगा, क्या आंसर आएगा? देखो अब क्या है, चौसठ है चौरासी है, ध्यान देना, देखना यहां पे चौसठ, ये देखो ये एक चीज आप देखना यहां पे चौसठ, ये स्क्वायर क्यूब दोनों है, देखना ये चौसठ स्क्वायर भी है और क्यूब भी है, सात सौ उनतीस भी स्क्वायर भी है और क्यूब भी है, चालीस छियानवे भी स्क्वायर और क्यूब है। तो अब देखो चौसठ किसका स्क्वायर था, आठ का, क्यूब किसका था, चार का, तो यही तो लिख दिया है किसका स्क्वायर और किसका क्यूब है। सात सौ उनतीस किसका स्क्वायर है, सत्ताईस का, क्यूब किसका है, नौ का, लिख दिया है। चालीस छियानवे किसका स्क्वायर है, चौसठ का, इस क्यूब किसका है, सोलह का, तो चौसठ सोलह is the correct answer option number B. बोलो भाई लॉजिक सही लग रहा है तो एक बार लाइक एंड शेयर दबा के नहीं कर रहे तुम लोग, लाइक एंड शेयर में कंजूसी है आप लोगों का। दी गई आकृति में सीधी रेखाओं की संख्या की पहचान करें, इसमें कितना स्ट्रेट लाइन का यूज होगा, मिनिमम मिनिमम कितने स्ट्रेट लाइन के यूज की जरूरत पड़ेगी यहां पे, ये एक बार आप सभी लोग बता दो फटाफट जल्दी से। सभी लोग जितने लोग जुड़े हैं सब लोग एक बार लाइक करिए सेशन को और शेयर करते जाइए भाई। बोलो यहां क्या आंसर होने वाला है आप सभी लोगों का, एक बार ताबड़तोड़ अंदाज में। सौरभ का आज मैं पहली बार आया, आपका क्लास बहुत अच्छा, thank you so much. Daily जुड़ना है तीन बजे आप सभी लोगों को, वादा करके करते रहिएगा सभी लोग कि डेली तीन बजे डीके सर के साथ चलना है भाई। अब यहां बताओ कि यहां पे क्या आंसर आप लगा दोगे, कितने सीधी रेखाएं हैं, कितनी सीधी रेखाएं हैं एक बार बताओ मेरे भाई।
सीधी रेखाओं की संख्या बतानी है आप सभी लोगों को कि सीधी रेखाएं कितनी है ये बताओ आप लोग। कह रहा है आठ है, दस है, सात है, नौ है। देखो काउंट कर लेंगे भाई, भाई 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 काउंट करेंगे। देखो पहले ऐसे ऐसे वाला काउंट कर लो, जो ऐसे सोया हुआ लकीर सब है उसको काउंट करो। तो कितने हैं? एक सोया लकीर, केवल सोया लकीर, दो, तो सोया वाला लकीर कितना है? दो। अब ये लंबा लकीर को काउंट करो, ये लंबा परपेंडिकुलरली कितने हैं ऐसे लंबा वाला, सीधा तिरछा वाले को छोड़ेंगे ये नहीं, सीधा सीधा केवल एक और एक दो, सीधा वाला भी कितना है भाई? दो है। अब तिरछा तरछा वाले को पकड़ लो कौन कितना है, तो देखो ये एक, देखना ये दो, ये तीन, ये चार, ये पांच, और भी कोई है नहीं है, तो पांच और चार नौ, पांच दो सात और दो नौ, आंसर लगाइए ऑप्शन नंबर डी। बोलो भाई क्लियर है या नहीं? खतरनाक अंदाज में एक बार बता दो भाई, और एक बार लगा दो वंदे मात, वंदे भारत एकदम लगा देना चाहिए नारा, एकदम लगा दो भाई, भारत माता की जय। एक बार लिखो भाई जय सब लोग कमेंट बॉक्स में भर दो एकदम एनर्जी से। अभी आ रहे हैं, अभी ट्रायंगल व्रायंगल सब आएगा, अभी परेशान क्यों हो रहे हो? एक बार बोलो भारत माता की, एक बार लगाओ जय जयकारा जबरदस्त तरीके से। आते हैं अगले सवाल पे अभी तुरंत। थोड़ा सा एनर्जेटिक भी रहना है भाई, डरना नहीं है, किसी से कम नहीं हम। एक बार लगाओ नारा भाई, बोलो भाई क्या आंसर होने वाला है? हाँ खेसारी भाई मैं भी आपको पहचान पा रहा हूं, जल्दी बोलो यहां क्या आंसर होने वाला है। बोलो भाई एक बार भारत माता की जयकारा एक बार लगा दो, एक बार सब लोग जयकारा लगा दो फटाफट फटाफट जयकारा लगा दो सब लोग एकदम जबरदस्त जबरदस्त एकदम जयकारा ऐसे ही लगते रहना चाहिए। अगला सवाल ये बनाए ना तो मैं मानूंगा आपका लेवल जबरदस्त है। इस सवाल का आंसर जिनका जिनका आया उनका मैं मानूंगा कि उनका लेवल सही चल रहा है तैयारी का जबरदस्त तरीके से, क्योंकि इसमें थोड़ा सा पैट है, थोड़ा सा जबरदस्त तरीके से है। ये साढ़े पांच सौ लोग जो अभी हमें देख रहे हैं एक बार लाइक एंड शेयर कर दिए तो ये थाउजेंड पार हो जाएगा अभी के अभी, ये एकदम आपको मैं बता रहा हूं। लेकिन आप लोग क्या इसको लाइक एंड शेयर कर देंगे जबरदस्त तरीके से? जितने लोग देख रहे हैं लाइक एंड शेयर कर देंगे। चलो भाई अब यहां देखो लेबल है, जो इस सवाल को बनाया समझ लो उसका लेबल जबरदस्त चल रहा है, उसका लेबल ही अलग है भाई। तो सवाल क्या जबरदस्त तरीके से आप बनाना चाह रहे हैं, तो देखो इसका लेबल क्या है। कह रहा है बॉय को बीस लिखा जाता है। मैंने आपको बार बार बताया है कि और सब तरीके से नहीं, मैं आपको साइंटिफिक तरीके से बताता हूं कि बॉय को बीस क्यों लिखा। अब बॉय है, अब बीस तो लाना है, मजबूरी है, क्योंकि बॉय का कोड क्या है, बीस है। तो अब भाई कैसे करें, इधर लेटर है इधर नंबर है, प्लेस वैल्यू सबसे पहला काम प्लेस वैल्यू दो पंद्रह पच्चीस। देखना अब हम इसको जोड़ें तो पच्चीस और पंद्रह चालीस तो आ गया, और बटा दो कर दो तो बीस आ जाएगा। अरे रे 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 बन तो गया। इन दोनों को जोड़ के और इससे डिवाइड कर दो तो लगेगा ओ कुछ तो लगा। तो जी I R L यहां चार लेटर है, कुछ करिए नहीं पाओगे। तो अब क्या करें भाई, अब क्या करें, अगर सबको जोड़ दे तो 25 और 15 40 और 2 क्या आ गया 42। अगर सबको जोड़ दिए, सबको तीनों को, तो 42 आया। अब यहां 20 कैसे है, तो देखो ये चार का स्क्वायर करोगे क्या होगा 16, दो का स्क्वायर करोगे क्या होगा चार, तो बीस हो गया। ये समझ में आया नहीं आया लॉजिक, पहले ये बता दो सब लोग। मजा आया होगा इस लॉजिक को देखकर, थोड़ा डीप जाना था और ये मैं इसलिए कह रहा था कि मैं जानूंगा कि आपका लेवल है, क्योंकि ये आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर सेट का क्वेश्चन है, पूछा गया सवाल है। तो जो लोग क्वेश्चन बैंक लगाए होंगे हूबहू सवाल से मिले होंगे कि बी का प्लेस वैल्यू दो, ओ का प्लेस वैल्यू पंद्रह, वाई का प्लेस वैल्यू पच्चीस, सबको जोड़ दिया पच्चीस पंद्रह चालीस और दो बयालीस आ गया, और इसमें चार का स्क्वायर कर दिया सोलह, दो का स्क्वायर कर दिया तो हो गया चार, सोलह प्लस चार बीस, ये आंसर है आपका। क्लियर? तो गर्ल में भी कर दो, जी का सात, आई का नौ, आर का अट्ठारह, एल का बारह, तो बारह और अट्ठारह तीस, नौ उनचालीस और सात, तो उनचालीस और सात छियालीस आएगा। चार का स्क्वायर करोगे सोलह, छह का स्क्वायर करोगे छत्तीस, छत्तीस प्लस छह सोलह, तो छह छह बारह के दो हासिल, एक तीन एक चार और एक पांच। Fifty two is the correct answer, option number C में रखा हुआ था। बोलो भाई क्लियर है या नहीं? सबका क्लियर है भाई? एकदम जबरदस्त अंदाज में लाइक एंड शेयर मत रोको भाई, बस यही आपसे रिक्वेस्ट है। मैं आपको ऐसे ऐसे सवाल और ऐसे ऐसे लॉजिक लाके दूंगा। आपका भाई अभी है यहां पे, जबरदस्त तरीके से सेशन चलता रहेगा। अगले सवाल पे आ रहे, क्या हो रहा है इसका आंसर? अरे यार ये तो बच्चा वाला है, है? इसको बताना पड़ेगा क्या? जल्दी से एक बार तक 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 ऐसे करके आंसर लगना चाहिए। छल्ली लगा दो आंसर का कमेंट बॉक्स में, छल्ली लगा दो ऐसे, मतलब जहां तक सर जाए इसका आंसर ही दिखे, ऐसा वाला सवाल है ये है? बताओ भाई क्या आंसर होने वाला है इसका? इसका आंसर बताइए। और अभी 600 पार कराना बाकी है, अभी 540 और 550 पे नहीं काम बनेगा। एक बार लाइक तो दबा दो, जितने लोग देख रहे हो, बस 30 सेकंड है, लाइक एंड शेयर कर दो भाई, इसका आंसर लगाते रहो, लाइक एंड शेयर 30 सेकंड। मैं पानी पी लेता हूं भाई, इजाजत है? एक बार लाइक कर दो, ठोक दो सब लोग लाइक और शेयर भी, शेयर भी, लाइक एंड शेयर भी करते जाइए सभी लोग। बोलो भाई लाइक एंड शेयर कर दो सभी लोग, लाइक एंड शेयर ठोक दो तब तक। चलो देखते हैं अब यहां कितने हैं। आपको बताया था ना कि किसी भी ट्रायंगल में ऐसे लंबवत अगर लाइन गिर रहा है तो कितने खंड में बटा, एक दो तीन लिख दो और सबको जोड़ दो, तीन दो पांच और एक छह, मतलब इसमें छह ट्रायंगल बनेंगे। उसी में अगर ऐसे लाइन खींच दे तो एक और बन गया एक दो तीन, तो तीन दो पांच और एक छह, और भी छह बनेंगे। उसी में एक और खींच दिया तो और बनेगा, सेम केस बन गया ना, बन गया आंसर एक दो तीन, तो तीन दो पांच और एक छह, एक दो तीन तो तीन दो पांच और एक छह, फिर एक दो तीन तो तीन दो पांच और एक छह, अट्ठारह आंसर लगाओ ना, कहां है कहां है ऑप्शन नंबर ए। बोलो भाई clear? My name is D K Dheeraj, D K Dheeraj, D K Dheeraj, ठीक है। चलो अगला सवाल, हालांकि ये एग्जाम में सवाल नहीं आएगा कि आपके टीचर का नाम क्या था, चलो ठीक है, थैंक यू सो मच. चलो भाई आगे बताओ क्या आंसर होने वाला है। उसका चयन कीजिए जो अन्य से भिन्न हो, अलग हो, अलग है कौन, अन्य से भिन्न है, अलग कौन है वो देखो, ए है, एच है, सी है, ई है, कौन अलग है वो ढूंढना है आपको। और बताइए कि आंसर क्या होने वाला है यहां पे, ए एच सी ई। बोलो भाई एक बार लाइक एंड शेयर ठोको सभी लोग जबरदस्त तरीके से, बोलो यहां क्या आंसर लगाने वाले हो आप सभी लोग। उसका चयन कीजिए जो अन्य से भिन्न है, अलग कौन है भाई, ये निकालना है हम सभी लोगों को।
सूरज कश्यप करे I am back, I am also back. बोलो भाई क्या आंसर होने वाला है, क्या होगा यहां आंसर? लगने लगा है, लगने लगा है, लगने लगा है, लगने लगा है आंसर। देखो क्या होगा, ए का प्लेस वैल्यू एक, एच का आठ, सी का तीन, ई का पांच। लगा कुछ लगा, लगा या नहीं लगा? लव you मेरे भाई, लव you. चलो अब यहां देखो क्या है, क्या लगा, एक भी प्राइम नंबर है, तीन भी प्राइम नंबर है, पांच भी प्राइम नंबर है, ये तीनों प्राइम नंबर है। अलग कौन है? लो लंका लगा दो इसकी। बोलो भाई क्लियर है या नहीं? क्लियर है बाबा? बोलो। अरे भाई क्लियर है, एक बार लाइक एंड शेयर छल्ली लगा दो, लाइक एंड शेयर रुकना नहीं चाहिए, लाइक एंड शेयर तो बवाली तरीके से चलते रहना चाहिए। अगला सवाल आ गया, ले ये क्या है, कह रहा है टेन स्टार बी पैंतीस, तेरह स्टार ए उनचालीस, बारह स्टार सी क्या? तो ये स्टार ये फूल पत्ती लग रहा है कुछ, क्या है? तो ये मैथ नहीं है कि कुछ समझना, कुछ भी हो सकता है यहां, तो कुछ भी कराओ आंसर निकालो बस। आपको अब जिद क्या पालना है कि इसको क्या करें कि ये पैंतीस आ जाए, ये जिद लाना है। देखो अप्रोच ये होता है सवाल बनाने का, ऐसे नहीं कह रहे देखो ये तो ऐसे हुआ ये आंसर हो गया, ये कुछ थोड़े होता है कि ऐसे हुआ ऐसे आंसर हो गया, वो तो हम बुक में भी देख लेंगे। क्या अप्रोच, आप कैसे सोच रहे हैं, ये ना सीखना है, यही सीखने ना आए हो जी। बोलो एक बार कमेंट करके, यही ना सीखने आए हो कि खाली आंसर जानने आए हो कि इसका आंसर ये होगा, लॉजिक ही है। हाउ टू थिंक, ये ये बताना जरूरी है बच्चों को कि कैसे सोचा जाता है इस टाइप को सवाल को बनाते समय। एक बार उड़ाओ भाई लाइक एंड शेयर जबरदस्त तरीके से। देखो बता रहा हूं, हमें अब जबरदस्ती लाना है कि 10 स्टार बी को 35 कैसे लाएं, यही तो सीखना है। तो कुछ नहीं सीखिए, देखो क्या सीखिए, 35 यहां है, 35 यहां है, देखना ध्यान से, 35 कैसे लाएं, तो ये 10 तो था ही 10, अगर इसको भी हम करें बी का प्लेस वैल्यू होता है 2, तो 10 और 2 12, यहां तो 35 है, तो बी का अगर हम उल्टा कर दे तो बी का उल्टा क्या होगा, वाई। ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, सारा तिक्रमबाजी लगा देना है। बी का उल्टा क्या होगा, वाई, वाई का वैल्यू क्या होगा, 25। ओ हो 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 हो, देखो कैसे सोचना है, हाउ टू थिंक, दिमाग में जा रहा है कि नहीं जा रहा है। लाना है 35 तो लाना है। 13 स्टार ए लिखा हुआ था, देखना 13 स्टार ए लिखा हुआ था और 13 स्टार ए को उनचालीस, तो कैसे उनचालीस आएगा? तो भाई क्या करे, तो 13 तो है ठीक है, और नंबर ही लाना है, तो ए का अपोजिट अगर जेड करे और जेड का वैल्यू 26 होता है और इन दोनों को जोड़ दें तो उनचालीस आ जाएगा ना भाई। ऐसे लॉजिक लगाना पड़ता है, ऐसे लड़ना पड़ता है भाई, ऐसे बनाना पड़ता है आपको, तब जाके आंसर आता है। एक बार लाइक एंड शेयर कम कर रहे हैं आप, लाइक एंड शेयर रोकना नहीं है मेरे दोस्त, उड़ाते जाइए एकदम लाइक एंड शेयर को। आगे देखो 12 है तो 12 लिख दिए, सी का अपोजिट क्या होता है एक्स, एक्स का वैल्यू 24, 24 12 क्या हो जाएगा 36। लगाइए ना आंसर ऑप्शन नंबर बी। चलो भाई अगला सवाल, एंजॉय करिए भाई। देखो अब ये सब तो मतलब लॉलीपॉप सवाल है आपके लिए। ट्रायंगल कितने हैं इसमें जरा ये बताओ, कितने ट्रायंगल हैं इसमें जरा ये बताओ ना आप हमें। लॉलीपॉप सवाल है एकदम, एकदम जुगाड़ है इसका भाई, जुगाड़ है। आंसर चिल्ला रहा है कि लगाओ ना लगाओ ना, और आप करें क्या, कैसे लगाए कैसे लगाए, कैसे होगा कैसे होगा, ना ना जागिए, पानी मारो पानी मारो आंख पे और जल्दी से बनाओ सवाल को, क्या होगा यहां, क्या आंसर होने वाला है ये आपको बताना है मेरे भाई सभी लोगों को। फटाफट हो तो एक बार लाइक तो कर दो सेशन को जल्दी से, ताबड़तोड़ अंदाज में भाई, सेशन को लाइक तुरंत करिए। और यहां कह रहा है आठ छह पांच चार, ये क्या है भाई आठ छह पांच चार? तो कुछ लोग होते क्या ऐसे ऐसे आए चलते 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 निकल गए, वो नहीं होना चाहिए। आप आए हैं वीडियो में तो जरा रुकिए, देखिए तो सही क्या चल रहा है, भागना नहीं है, रुकिए रुकिए, ठीक है भाई। चलो अब यहां क्या आंसर होने वाला है, जल्दी से एक बार लाइक की संख्या 500 पार कराओ जल्दी से, लाइक 441 42 चल रहा है। अब देखो यहां पे क्या होगा, आठ छह पांच चार, आठ छह पांच चार, क्या होगा ट्रायंगल की संख्या? देखो ट्रायंगल के अंदर अगर ट्रायंगल है और इसके ये तीनों भुजा को अगर टच कर रहा है अंदर वाला ट्रायंगल, तो बस ऐसे एक तो भाई जुगाड़ से भी कर सकते हो। कॉन्सेप्ट क्या है, एक दो तीन चार, चार ट्रायंगल दिख रहा है और एक बड़ा वाला, तो कितने ट्रायंगल हो गए पांच। ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना। और एक ट्रिक भी होता है, four n minus three, four n minus three, n का मतलब क्या होता है, जहां ट्रायंगल की संख्या, इसमें कितने ट्रायंगल है तो एक बड़ा ट्रायंगल उसके अंदर एक छोटा ट्रायंगल, मतलब दो ट्रायंगल है, तो चार और एन का मतलब ट्रायंगल, तो चार गुना दो, दो ट्रायंगल था ना इसमें, आठ और माइनस तीन, फोर एन माइनस थ्री याद रखिएगा, तो आठ माइनस तीन पांच, ऐसे भी आंसर आएगा। अब मैं आपको एक अपने मन से क्वेश्चन देता हूं, जरा इसको बना के बताना तो, जरा इस सवाल को बनाओ सभी लोग भाई, इसके भी तीनों भुजाओं को। अब इसमें कितना आंसर होगा जरा ये बताओ तो, इस ट्रायंगल इसमें कितने ट्रायंगल बनेंगे जरा ये आपको बताना है, कितने ट्रायंगल बनेंगे इसमें, फॉर्मूला भी बता दिया, काउंट करना भी बता दिया, तो अब तो बताओ भाई, अब तो बताओ मेरे भाई कितने ट्रायंगल बनेंगे इसमें, नहीं बता पाओगे? क्या ट्रायंगल होगा, कितने ट्रायंगल बनेंगे इसमें, ये तो बताओ। अब देखो ये ट्रायंगल बना है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, और तीनों भुजाओं को टच भी कर रहा है। इसका बताओ, इसका इसका तो हो गया कहानी खत्म, अब इसका आंसर लगाना है लल्ला। बोलो भाई क्या आंसर लगा रहे हो यहां पे आप सभी लोग, नहीं बताओगे क्या आंसर लगेगा यहां पे, ये बताओ। ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल क्या होने वाला है यहां पे, ये एक बार देखो भाई सभी लोग, देखो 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 देखो, पहले तो काउंट कर दो, उसके बाद फोर एन माइनस थ्री भी लगा सकते हो। एक दो तीन ट्रायंगल था तो फोर एन माइनस थ्री लगा लो, चार गुना तीन बारह और बारह माइनस तीन मतलब नौ आंसर आएगा, ये तो क्लियर है। लेकिन काउंट करना भी सीखना है ना, काउंट करना भी सीख लेते हैं। तो काउंट कैसे होगा देखो, एक दो तीन चार पांच छह सात आ गया। अब थोड़ा कलम का कलर चेंज कर लो, सात आ गया तब थोड़ा कलम का कलर चेंज करो, सात आ गया, अब कलम का कलर चेंज कर लो, सात आ गया। अब देखो एक ये वाला नहीं अभी तक काउंट हुआ है, तो ये हो गया सात और एक आठ, और एक बाहर वाला तो कितना हो गया नौ हो गया। नौ नहीं है भाई, नौ आंसर लगाने में आप लोगों को कोई तकलीफ होगी क्या? अभी रुको तो रुको तो रुको तो रुको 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 रुको, और आपको मैं मतलब पूरा पर्दाफाश ही कर देता हूं ना। जब आ ही गया है, आ ही गया है तो इसको लहरा देते हैं ना जबरदस्त तरीके से, और प्रैक्टिस हो जाए अच्छे से, और प्रैक्टिस हो जाए अच्छे से आपका, उसका भी उपाय कर ही लिया जाए कि आपका प्रैक्टिस और अच्छे से कैसे हो जाए, उसका भी उपाय कर दे रहे हैं अभी। देखो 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 तो सही, इसमें बताओ तो कितना ट्रायंगल होगा, इसमें कितना ट्रायंगल होगा, जरा लगाओ आंसर, लगाओ तो जाने कितना ट्रायंगल लगा रहे हो इसमें भाई। पेपर की खोपड़ी में छेद जहां डीके सर हूं, अच्छा मारेंगे गोली से सट से लगा देंगे, तुम परेशान काहे होते हो? हाँ जो होगा देखा जाएगा, पेपर का हर एक सवाल इसी सेशन से आएगा। ऐसे ही कोशिश पूरी है भाई, तैयारी जारी है। बोलो यहां क्या आंसर लगा रहे हो, जल्दी से लाइक की संख्या 500 पार कराओ सभी लोग। और ये 625 लोग नहीं चाहिए हमें, हमें 1200 चाहिए। आप लोग एक एक लोग देखो, होता क्या है, पहले तो आप आते हो कूद के और फिर भाग जाते हो। नहीं, जो जो जेन्युइन लोग होंगे वो पूरा आराम से बैठ के देख रहा होगा कि हाँ ये सेशन चल रहा है, ये क्लास है, ये ऐसे रेगुलर बेस पे रेगुलर स्टूडेंट बनिए, अपने भाई का स्टूडेंट बनिए, आपका बेड़ा पार लगाएगा भाई। ऐसा नहीं कि मैं ऊपर वाला का आशीर्वाद है यार, मेहनत करता हूं तब जाके बोलता हूं, है ना। और एक गुरु की बोली बोली, बोली हुई बात जरूर लगेगी आपके पास। तो अगर रेगुलर आप हैं, सिलेक्शन क्यों नहीं होगा? लाइक एंड शेयर करिए। गला खराब है, गला खराब है, ये तो गर्म पानी लेकर मैं यहां खड़ा रहता हूं, पीते रहता हूं, पसीना निकल रहा है, गर्म पानी चल रहा है, कंठ सही रहे, कंठ ये यही तो सरस्वती मां का वास है, यहीं से तो सारा काम होता है भाई, है ना। तो ये सही रहे, बात बाकी हमेशा आपके लिए तैयार था, है ना। ऑफलाइन में भी गर्दा मचाया था, यहां भी गर्दा गर्दा करेंगे हम लोग, परेशान मत होना। चलो आ जाओ, इसमें आंसर क्या आ रहा है, तेरह। देखो फोर एन माइनस थ्री तो आपके पास एक जबरदस्त चीज मैंने दे ही दिया है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो फोर एन माइनस थ्री, एक दो तीन चार ट्रायंगल है, तो चरचौ का सोलह माइनस तीन मतलब तेरह आंसर आएगा। काउंट करने के लिए कोई कह देखना काउंट करो, ट्रेन उरेन में नहीं देखते हो, ट्रेन उरेन में कभी एग्जाम देने जाओगे तो देखना दो चार ठो लड़का रहेगा बैठा हुआ अपना पढ़ रहा है। मान लो लड़की उड़की या कोई आ गई देखने में ठीक ठाक वो बैठी हुई पढ़, बगल में आगे बैठ गई वो भी, तो अब उसका देखो ज्ञानत्व बाहर आएगा, उसका जो काबिलियत है वो उसके अंदर से बाहर निकलेगा। किसी को झूठ मूठा किसी लड़के को ही टोकेगा, फलाना चीज का एग्जाम है, हाँ वो किताब पढ़ लिए थे ठीक से, लूसेंट वाला, हाँ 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 पढ़ लिए थे, हाँ ठीक, अच्छा उसमें जो इतना नंबर पेज पे ये वाला है वो हुआ था, सुना उस लड़के को नहीं रहा है, कन्हुआ का इधर भी देख रहा है कि उधर से अटेंशन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, उस बेचारे का नौकरी किया वहीं पे, वहीं पे फेल हो जाता है कि जो रिवीजन विजन करना था यार, यार क्या हो रहा है। तो ये सारी चीजों से बचिएगा आप सभी लोग, है ना। इन सारी चीजों से आप सभी लोगों को क्या करना है, बचना है, तब जाके आप आगे निकलेंगे। यहां पे देखो काउंट करने के लिए कोई अच्छा कोई कह दे देखो अरे फोर एन माइनस थ्री लगा लेना ऐसा आएगा, ट्रेन में बोल दिए, कोई कहेगा ना काउंट करके बताओ हमको, काउंट करके बताओ जरा सा कैसे होता है, देखता है कहीं काउंट करने में अलबला जाए तो इमेज खराब हो जाए, वैसा नहीं होगा। देखो काउंट करो कैसे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दस तो काउंट हो गए, ध्यान देना, दस जब काउंट हो गया तो आगे तुमको अब कोई रोक पाएगा? क्यों? क्योंकि दस काउंट हो चुका है। अब देखो एक तुम्हारा ये वाला काउंट नहीं हुआ है अभी पूरा, तो ग्यारह, ध्यान देना इज्जत वाला बात है भाई, ग्यारह के बाद ये क्या है बारह, ध्यान देना ये क्या है हमारा बारह, और फिर ध्यान देना आगे, आगे क्या, आगे ऐसे ही कर दो, ये एक बड़ा वाला जो है तेरह, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका thirteen is the correct answer. तो दूसरे के नजर में इंप्रेशन बनाने के चक्कर में ना लड़का पगलाया रहता है। कुछ लोग आते हैं हमारे पास, कहेगा ऐसे करके कि सर, तो हाँ बोलो ना क्या है, तो सर पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है, क्या करें बताइए। तो, तो मैं ऑफलाइन पढ़ाता था, आते थे बच्चे, सर पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है, सर नींद नहीं आ रहा है, सर परेशान है, तो क्या हुआ है? तो अब नींद नहीं आ रहा है, परेशानी है, मन नहीं लग, क्या हुआ है बोलो, तो खुल के बोलना, मैं बोलता, खुल के बोलना, बताओ क्या हुआ है। तो बोलेगा कि सर थोड़ा सा चल रहा है। मैं बोलो तो खुल के, तब तो बताएंगे हमें क्या हो रहा है। तो बोलेगा सर प्यार हो गया है, नींद ही नहीं आ रहा, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, क्या करें हम। हम उसको बोलते हैं सही हो रहा है। अबे बताओ इस एज ग्रुप पहली बार अगर किसी को प्यार हुआ, बता भी नहीं पा रहा है अगले को, एक तरफा प्यार चल रहा है, नींद नहीं आ रहा है, सपना चल रहा है, मतलब आदमी सही है। पहला बार प्यार होता है यही तो होगा, और क्या होगा। मतलब प्यार हो भी गया, नींद भी आ रहा है, अच्छे से सुकून में सो भी रहे हैं अच्छे से, आ, ऐसा नहीं होता। तो वो सही है, एक दो बार धक्का खाओगे, सुनामी आएगा, बाढ़ आएगा, तब जाके फिर तुमको तुम्हारा अक्किल खुलेगा कि रे भाई यहां तो पगलाए हुए हैं हम, तब जाके तुम्हारा दिमाग सेट होगा, तब जाके फिर पढ़ाई पे ध्यान लगाओगे। तो अभी अगर आपको नींद नहीं आता है, प्यार हो जाता है, तो ये सब नॉर्मल चीज है, नॉर्मल है, नॉर्मल है, इसको नॉर्मल लीजिएगा। लेकिन हाँ, उससे फिर सीखना है, आगे निकलना है, तो ये लाइफ का पार्ट है, इससे निकलना जो है आर्ट ऑफ लाइफ है, उसको, उसको सीखिए आप सभी लोग, है ना। चलिए अगला सवाल देखो, ये भी मजेदार सवाल है आपका। बोलो भाई, लाजवाब सवाल, लाजवाब लॉजिक यहां पे है, एकदम जबरदस्त लॉजिक। देखो अगर इस सेशन में लगातार आप बने रहते हैं, डेली बेस पे तीन बजे आते हैं, तो गारंटी है कि बस जबरदस्त जबरदस्त चलता रहेगा। बोलो भाई क्या आंसर होगा यहां पे, जबरदस्त तरीके से एक बार लाइक एंड शेयर कर दो सभी लोग सेशन को। 72, 72, 46 और 521 और इंट्रोगेटिव मार्क कह रहा है। बोलो भाई एक बार दबा के लाइक एंड शेयर करिए। 700 पार, 700 प्लस होना चाहिए भाई, 700 प्लस होना चाहिए। बोलो भाई क्या आंसर होगा? 700 प्लस लाइव हो जाना चाहिए, साढ़े छह सौ, छह सौ सत्तर से काम नहीं चलेगा भाई। एक बार बताओ क्या आंसर होगा यहां, 72, 46, 521 इंट्रोगेटिव मार्क, क्या आंसर लगाने वाले हैं हम सभी लोग, ये एक बार बताओ सभी लोग, आंसर क्या आएगा यहां। देखो कैसे होगा, बहत्तर छियालीस डिफरेंस निकालो तो 12 में से 6 गया 6 और 6 में से 4 गया 2, 26, अरे 125 इतना बढ़ रहा है। मतलब पहले ही देख के लग रहा है ना कि ये देखो ये घटा और यहां से बढ़ गया, तो ये 125 से 46, 11 में से 6 गया 5 और 11 में से 4 गया 7, 475, कुछ लग ही नहीं रहा है, ये फर्जीवाड़ा चल रहा है। तो करें क्या भाई, गुना उना कुछ तो हो ही रहा होगा। तो देखो इस टाइप के सवाल को कहा जाता है ना बेवफा सवाल। इस टाइप कौन सा टाइप का सवाल है? बेवफा सवाल, मतलब एक यूनिक लॉजिक के साथ आता है, मतलब ये आपको धोखा दे के जा सकता है, इसीलिए इसको कहते हैं बेवफाई वाला सवाल। मतलब बना तो बना, नहीं बना तो लुटिया इसे सट्ट से डुबा देगा। इसीलिए इस टाइप के सवाल पे तुरंत थर्टी फोर्टी सेकंड लगाइए। अगर आपके दिमाग में आ गया, अगर आप हमसे पढ़े हैं तो बार बार हम ये बेवफा वाला सवाल कराते रहते हैं, तो आपको क्या फायदा होगा? तुरंत को अरे लग रहा है नहीं बन रहा है तो बेवफा तो नहीं है, अरे लो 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 लो, दो इधर सात इधर सत्ताईस, छह इधर चार इधर चौसठ, एक इधर दो इधर पांच इधर एक सौ पच्चीस। अब भी नहीं बना, मतलब अब तुम बेवफा हो अगर नहीं बना तो। ये तीन का क्यूब है, ये चार का क्यूब है, ये पांच का क्यूब है, तो आगे छह का क्यूब होता है दो सौ सोलह, उल्टा करोगे हो जाएगा छह सौ बारह, ऑप्शन नंबर बी में रखा हुआ था। बोलो भाई क्लियर है या नहीं? बोलो भाई सब लोगों का क्लियर है या नहीं? एकदम नीट एंड क्लियर, मतलब कोई if but नहीं चाहिए हमें, आप लोगों का क्लियर कट। अभी देखो छह सौ चौरानवे लोग देख रहे हैं, लाइक करिए, शेयर करिए, जबरदस्त सवाल आ रहा है आपके सामने। ये देखो चार आठ तेरह, अब यहां पे मैं आपको लिख के दे रहा हूं, लिख के ले लो कि जल्दी ये आपसे नहीं बनेगा, और अगर आपने मुझे गलत साबित कर दिया तो सबसे ज्यादा खुशी भी हमें होगी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि यह सवाल बहुत जल्दी आपसे बनने वाला नहीं है, क्योंकि सवाल में दम है। तो एक बार देखते हैं कि आप हमें गलत साबित करते हैं कि नहीं। अगर मैं कमेंट बॉक्स में सही आंसर पढ़ने लगा तो सबसे ज्यादा खुश भी मैं ही होऊंगा, क्योंकि मैंने सवाल सेट करते समय यह सोचा था कि यह सवाल तो पसीना निकालेगा बच्चों का, बिल्कुल निकालेगा। तो देखते हैं यहां पे कि आप सभी लोगों का क्या आंसर हो रहा है। जल्दी से एक बार फटाफट लाइक एंड शेयर करते जाइए सेशन को। Four eight thirteen twenty six thirty one sixty two interrogative mark, क्या होने वाला है यहां पे आखिर? बोलो भाई एक बार लाइक एंड शेयर छल्ली लगा दो जबरदस्त तरीके से। और यहां मान गए आपको सर 64 हो रहा है भाई, 64 करेक्ट आंसर लग रहा है यहां पे कि 64 होना चाहिए या क्या होना चाहिए। देखते हैं यहां पे क्या आंसर लगने वाला है आप सभी लोगों का। एक बार लाइक एंड शेयर करिए भाई, लाइक एंड शेयर लहराते रहिए। देखो क्या होगा, आपको लगेगा क्या, देखो ये कैसे दो, ये भी बेवफा वाला सीरीज है। बेवफा सीरीज कैसे है देखो, चार दुनिया आठ लगेगा रही तो गुना दो हुआ है, फिर लगेगा आठ से तेरह नहीं समझना, अच्छा तेरह दुना छब्बीस भी लग रहा है, ले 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 ले, इकतीस दुनी बासठ भी आ गया तो पेयर बन गया। यहां अरे जा, यहां क्या बैठा है, दो गुना तो ये हो नहीं रहा है। तो देखो क्या हो रहा है, देखो आठ प्लस पांच तेरह, छब्बीस प्लस पांच इकतीस, बासठ प्लस पांच, मजा ले जो, मजा ले जो भाई, मजा लो। Sixty seven is the correct answer, option number D. बोलो भाई क्लियर है या नहीं? मजा आ रहा है आप सभी लोगों को तो एक बार लाइक एंड शेयर ठोक दो जबरदस्त तरीके से, एकदम उड़ाते रहिए, गर्दा गर्दा कर देना, रोकना मना है, रुकना मना है, कोई नहीं रुकेगा, लाइक एंड शेयर होते रहना चाहिए भाई। अगला सवाल आ रहा है, ये क्या है, ये क्या है, देखो ये क्या है, चार है, चार में से तीन एक सिमिलर होगा, तीन का एक ग्रुप बनेगा और एक कोई चौथा इसमें होगा ना जो अलग होगा, जो इस ग्रुप में शामिल नहीं होगा, उसका भात काट देना है। तो बताओ कौन है? चार है, तीन का एक ग्रुप बनेगा, तीन का एक क्या बनेगा, ग्रुप बनेगा, और एक ऐसा अलग आएगा जिसका भात काट देना है हम लोगों को, ना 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 नहीं, ना होगा, ना होगा, ऐसे करके। तो बोलो भाई क्या आंसर होने वाला है यहां आप सभी लोगों का?
फटाफट बताते जाइए यहां क्या आंसर होने वाला है आप लोगों का। ये एक दो तीन चार ए बी सी डी चल रहा है और डेली तीन बजे आना है, नोट करो भाई। एक बार डीके सर के क्लास में तीन बजे एकदम जयकारा लगा देना है आप सभी लोगों को। तो बोलो यहां क्या आंसर होगा आप सभी लोगों का, बोलो भाई। सात सौ सत्रह लोग देख रहे हैं, लाइक फाइव फिफ्टी एट है, बताओ कितना कम है, कितना कम है, आप लोग खुद से सोच लो बस। चलो भाई आगे देखते हैं यहाँ पे क्या आंसर होने लगा होने लगा है आपका। सर बहुत तेजी से पढ़ा रहे थे, सिक्सटी सेवन सी डी बी, अरे सब लगा रहे हो, ऐसे कैसे होगा, सब आंसर थोड़े होगा यार, ये तो चीटिंग कर देते हो तुम लोग। देखो क्या है, इसमें कितने एंगल हैं, तीन, एक एंगल, दो एंगल, तीन एंगल। तो यहां भी देखो एक दो तीन, तीन ही खंड है। यहां कितने एंगल हैं, एक दो तीन चार पांच एंगल है, मतलब कॉर्नर कॉर्नर केवल, ठीक है, जहां जहां से टर्न हुआ है ये वाला, इसको टर्निंग नहीं कहा जाएगा। तो कितना है, एक दो तीन चार, यहां भी पांच है, पांच एंगल पांच खंड है। यहां पे देखो कितने एंगल हैं, एक दो तीन चार, केवल बाह्य वाला चार। तो यहां कितने हैं, एक दो तीन चार, ओ यहां गड़बड़ हो रहा है, यही आंसर हो रहा है लग रहा है, सी होगा आंसर। जितने एंगल उतने खंड, लेकिन यहां चार एंगल है और पांच खंड हो रहा है, मतलब यही एक अभी अलग आ रहा है, तो लग रहा है यही आंसर होगा। एक बार चेक कर लो इसको, एक एंगल, दो एंगल, तीन एंगल, चार एंगल, पांच एंगल, छह एंगल, तो एक दो तीन चार पांच छह, बिल्कुल बिल्कुल, और सब सही है। Option number C is the correct answer. Option number three को लहरा दीजिए भाई, एकदम हौक दीजिए पकड़ के ऑप्शन नंबर सी को जबरदस्त तरीके से, कोई रोक नहीं पाएगा कि ऑप्शन नंबर सी आंसर नहीं होगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता। Option number C is the correct answer. अगला सवाल, ओ my God, कितने ट्रायंगल हैं? अच्छा देखो मजा लो सवाल को, देखो आपको लग रहा होगा ना इसमें डर, तो अभी रुक जाना, ऐसा लग रहा होगा अरे ट्रायंगल भागो ना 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 ना, रुको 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 रुको। आज के बाद ट्रायंगल और स्क्वायर वाला सवाल जिससे नहीं बनता उससे भी बनेगा, बस रुके रहना। देखो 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 क्या करता हूं मैं यहां पे, कमाल क्या होने वाला है वो एक बार देखना। यहां पे कमाल क्या होने वाला है वो आपको यहां पे एक बार दिखाऊंगा मैं, जबरदस्त तरीके से दिखाऊंगा। एक बार लाइक एंड शेयर ठोकते जाइए आप सभी लोग, सेशन कैसा लगता है बताते जाइए आप लोग, बस एंजॉय करिए सवाल को भाई मेरे, एंजॉय करिए सवाल को, जबरदस्त तरीके से आपका सवाल चलने वाला है यहां पे। तो यहां देखते हैं कि आपका आंसर क्या हो रहा है। काबिलियत यह है ना कि आपका आंसर यहां क्या आ रहा है, तो 67 आ रहा है। अरे पगला, 67 किसका आ रहा है? ओरिजिनल। तो ओरिजिनल हो तो ओरिजिनल का है लिखे हो, नाम है ओरिजिनल लिखा, जो ओरिजिनल ओरिजिनल बोलता है। हम ईमानदार हैं तो चिल्लाएंगे कि हम ईमानदार हैं, हम ईमानदार हैं, हम ईमानदार हैं ना। अगर आप ईमानदार हैं तो ईमानदारी छलकनी चाहिए आपके वेशभूषा और बातचीत करने के अंदाज से। अगर मैं ईमानदारी से पढ़ा रहा हूं, मेहनत कर रहा हूं, तो मेरे पढ़ाने के अंदाज से आपको पता चलता होगा कि हाँ मास्टर साहब भाई ईमानदारी से तो पढ़ा रहा है। अगर बेईमानी से पढ़ाऊंगा वो छलकेगा आपको। आज के डेट में सबसे बड़ा बेवकूफ कौन है? जो दूसरे को बेवकूफ बना के सोचता है कि हमने उसको बेवकूफ बना दिया। अरे गधा, अरे पगलों, तुम अगर किसी को बेवकूफ बना के सोच रहे हो ना कि हम बहुत बड़ा काबिल हैं, तो ना, तुम सबसे बड़ा बेवकूफ हो कि समझ रहे हो कि उसको नहीं समझ में आ रहा है। सबको समझ में आता है कि हमको बेवकूफ बना रहा है, कुछ हालातों के कारण नहीं बोलते हैं, कुछ अपनी कंडीशन है, कुछ रिस्पेक्ट के कारण नहीं बोलते हैं, बस ये चीजें होती हैं। तो आप आज के बाद किसी को भी, कोई भी अगर बेवकूफ बनाता है, सबको समझ में आता है कि हमको गधा बना रहा है, लेकिन वो इज्जत के कारण नहीं बोल रहा है, उसकी हालात ऐसी है जिसके कारण नहीं बोल रहा है, लेकिन हर एक आदमी को पता होता है कि हमें बेवकूफ तो ये बना रहा है। तो अगर आप किसी को बेवकूफ बना, बना रहे हैं तो बंद करिए सब लोग, ठीक है भाई। चलो अब यहां देखो क्या होगा, अगर स्क्वायर की ये बात करेगा, स्क्वायर की ये बात करेगा, कितने हैं भाई, कितने हैं, कितने, तो देखो इसमें क्या होता है, स्क्वायर काउंट करने का तरीका तो आपको बता चुका हूं, कितने खंड में बटा है स्क्वायर, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ, जो सबसे बड़ा, इसमें सबसे बड़ा कौन है, आठ, इसको दो गुना कर दीजिए तो आठ गुना दो सोलह, मतलब इसमें सोलह ट्रायंगल होंगे। जैसे मान लो कोई स्क्वायर अगर ऐसा रहता, इसमें कितने ट्रायंगल होंगे, तो एक दो तीन चार, इसमें सबसे बड़ा कौन है, चार, तो चार को दो गुना कर देते, इसमें आठ ट्रायंगल होगा। क्लियर। अब इसके ऊपर एक और ट्रायंगल बना दिया इसने, इसके ऊपर एक और ट्रायंगल बनाया इसने, तो अब ट्रायंगल में केवल क्या होता है कि ट्रायंगल में अगर परपेंडिकुलर ऐसे लाइन गिरता रहे तो एक दो, मतलब दो और एक तीन ट्रायंगल बनेंगे इससे, ध्यान देना। तो एक और दो यहां कर दिए तो दो और एक कितना आ गया, तीन आ गया। तो सोलह और तीन अभी तक कितना आ गया हमारा, उन्नीस। लेकिन ये देखो ये नीचे खींच के ऐसे किया है, नीचे खींच के ऐसे कर दिया, यहां भी नीचे खींच के ऐसे कर दिया, ध्यान देना। तो एक और एक दो तो ये अलग से आ गया, तो सोलह प्लस तीन प्लस दो हमारा यहां तक आ चुका है, ध्यान देना। अब अब दोनों स्क्वायर और ट्रायंगल मिलके कितना बनाएगा, तो जरा कलम चेंज कर लें ताकि आपको क्लियर दिखे। देखो एक तो ये छोटन की ये बना देगा, बाहर वाला से मिलके ये एक, एक इधर भी बना देगा, ध्यान देना कैसे बनता है। तो एक और एक कौन कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ये हो गया। एक और कलर चेंज कर लो भाई, थोड़ा सा और मजा लो इसका। देखो क्या, एक और एक दो ये बन गया। अब देखो एक ये भी बनाएगा, ध्यान देना, एक ये बनाएगा, एक इधर से भी ये भी बनाएगा, ध्यान देते जाना, तो दो और हो गया। सीखते जाओ सीखते जाओ, मजा लीजिए भाई, सवाल है तो एंजॉय करिए सवाल को बना बनाकर। अभी देखो और एक कौन बनेगा, देखो एक ये पूरा का पूरा बना देगा, ये देख रहे हो, एक ये, और सिमिलरली एक ये बनाएगा, तो एक और एक कितना हो गए फिर, और दो हो गए। लिखते जाओ बस। उसके बाद देखो एक सबसे बड़ा वाला, तो और एक हो गया, तो टोटल कितने हो गए, सोलह तीन उन्नीस, ध्यान देना, सोलह तीन उन्नीस, दो इक्कीस, दो तेईस, दो पच्चीस, दो सत्ताईस और एक अट्ठाईस, तो अट्ठाईस आंसर होगा यहाँ पे option number A. Option number A is the correct answer. बोलो भाई क्लियर है, बोलो भाई क्लियर है, option number A is the correct answer सभी लोगों का। आठ सौ पार कराओगे क्या, आठ सौ पार कराओगे? अभी पौने आठ सौ पे चल रहा है आंकड़ा। एक बार लहरा के लाइक एंड शेयर कर दो, मैं कुछ नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं एक बार लहरा के लाइक एंड शेयर कर दो सभी लोग बस। अगर ये पूरा सेशन अच्छा लगा, अभी और एक सवाल है, अभी एक सवाल और है, एक बार पहले शेयर एंड लाइक कर दो सभी लोग, और ये आठ सौ का आंकड़ा पार कराओ, अगला सवाल आता है, अभी एक सवाल और बचा है, तो जल्दी से आइए भाई सभी लोग एक बार लाइक एंड शेयर। चौबीस नहीं होगा, अट्ठाईस, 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 सबका गलत हो गया। अनिल प्रसाद जी कह रहे हैं, फ्रेंड्स कह रहे हैं अट्ठाईस होगा। अब बेबी डॉल, ओ बेबी डॉल पे तो गाना भी है भाई, तो अट्ठाईस इज द करेक्ट आंसर. ठीक है भाई, चलो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या है। और इसको जो नहीं बनाया तुरंत देखते हुए उसका सर फोड़ दूंगा यहीं से चला के, एकदम तुरंत बनना चाहिए।
26 मार्च उन्नीस मंडे है, तो 26 मार्च उन्नीस कौन सा दिन होगा? ध्यान से, 26 मार्च उन्नीस मंडे है तो 26 मार्च उन्नीस कौन सा दिन होगा? जरा एक बार यह बताओ क्या होने वाला है। देखो क्या होगा, एक साल का गैप है और कोई भी लीप ईयर नहीं है तो सिंपली एक ऐड कर देते हैं। तो मंडे में एक ऐड करोगे आंसर क्या आ जाएगा? ट्यूसडे आ जाएगा, क्योंकि कोई भी यहां पे लीप ईयर नहीं था। अब अगर आप लोग SSC MTS का जबरदस्त तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ ग्यारह सौ उनचास रुपए में SSC MTS का महापैक आपको मिल रहा है ग्यारह सौ उनचास रुपए में। कोड क्या लगाना है? वाई तीन सौ पंद्रह। कोड क्या लगाना है? वाई तीन सौ पंद्रह। ये फीस कम हो जाएगी व्यू ऑफर्स पे जाने के बाद। कोड वाई तीन एक पांच लगाएंगे, ये ध्यान रखिए, कोड यहां भी लिखा रहता है हमेशा, वाई तीन एक पांच लगाइए और आप जाकर के यहां पे फायदा उठाइए इसका पूरा का पूरा जबरदस्त तरीके से आप यहां से फायदा उठा सकते हैं जाकर। अब देखो, अगर आप बिहार एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, बीपीएससी जो अभी दिसंबर में होने वाला है, बिहार दरोगा की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप इसके बिहार दरोगा के लिए सिर्फ तेरह सौ उन्यासी रुपए में प्री और मेंस की तैयारी कर सकते हैं। अड्डा के स्टोर पे जाइए, वाई तीन सौ पंद्रह कोड लगाइए, सिर्फ तीन हजार रुपए में आपको महापैक मिल जाएगा जिसमें सब शामिल है। केवल बिहार एसआई तेरह सौ उन्यासी। SSC की तैयारी करते हैं, SSC महापैक ले लो, इसमें सीजीएल सीएचएसएल सब मिलेगा आपको, सीजीएल सीएचएसएल सब आपको यहाँ पे मिलेगा। ये भी सत्रह तीन सौ निन्यानवे नहीं है, वाई तीन सौ पंद्रह लगाएंगे सिर्फ चार हजार एक रुपए में, है ना। तो thank you so much. हाँ, अब कुछ लोगों को रहता है सर कैसे परचेज अगर करें, आपसे जुड़ना चाहें, आपसे पर्सनली पढ़ना चाहें तो कैसे पढ़ सकते हैं, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे जाना है, अड्डा टू फोर सेवन यहाँ पे सर्च करना है गूगल पे जाके अड्डा टू फोर सेवन, और अड्डा टू फोर सेवन का सबसे पहला आया खोल दिए इसको, इसको पूरा ओपन होने देना पहले, रंगीन हो जाएगा, हो गया। अब यहाँ पे जाके SSC MTS डाल दो, यहाँ पे जाके क्या डाल दो, SSC MTS जैसे ही डालोगे, या SSC का महापैक लेना है तो SSC महापैक डाल दो। देखो SSC MTS महापैक ट्वेल्व मंथ्स वैलिडिटी, या आप केवल यहाँ पे SSC MTS डाल देते, मान लो नीचे नहीं भी आता, SSC MTS डाल देते तो SSC MTS डाल के यहाँ सर्च भी कर सकते थे, तो आपका ओपन हो जाता है। ये देखो, अब देखो SSC MTS का महापैक आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये तो लाइव क्लास, टेस्ट सीरीज सब कुछ चार हजार नौ सौ निन्यानवे दिख रहा है। ये गूगल खुला हुआ है, यहाँ व्यू ऑफर्स पे जाइए, एक विंडो ओपन हो जाएगा। व्यू ऑफर्स पे गए, फिर से बैक करता हूं, अड्डा टू फोर सेवन सर्च किए, वहां जाके SSC MTS सर्च किए, खुला, SSC MTS पे क्लिक किए, यहाँ देखो व्यू ऑफर्स क्लिक किए, एक विंडो खुला, ईमेल आईडी मांग रहा है, आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे खट से दे दीजिए। जैसे ही ईमेल आईडी देंगे, दो अप्लाई के लिए आएगा कोड, इस पे थोड़ा कम मिलेगा, इस पे सबसे ज्यादा मिलता है, कोई भी प्रोडक्ट ले लीजिए अड्डा से, वाई तीन सौ पंद्रह याद रखिएगा, वाई तीन एक पांच जैसे ही लगा के यहां आप अप्लाई करेंगे, ये सिर्फ ग्यारह सौ उनचास रुपए हो जाएगा, आप परचेज कर सकते हैं पूरा का पूरा ये, ठीक है। तो जाइए ग्रैब करिए इसको, फिर मिलेंगे हम सभी लोग कल तीन बजे। तो ध्यान रहे कल तीन बजे ग्यारह सौ उनचास में ये मिलेगा, तो ये जाके सब लोग पहले ले लो वाई तीन सौ पंद्रह कोड लगा करके, ठीक है। और मिलेंगे कल तीन बजे, वादा है, वादा है भाई, वादा है कल तीन बजे रहोगे आप लोग पहले से अवेलेबल हमारे लिए, भाई के लिए अवेलेबल रहोगे सब लोग तीन बजे? पहले ये बताओ, एक बार कमेंट कर दो भाई कि हाँ सर रहेंगे अवेलेबल। तो आप जाइए, अगला क्लास भृगु सर का है, कंटिन्यू करिए भृगु सर के साथ, English जबरदस्त ताबड़तोड़ पढ़ा रहे हैं सर, तो वहां जाइए उनके साथ क्लास करिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए आप सभी लोग, क्योंकि यही मक्का मदीना सब कुछ है, मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा चर्च सब यही है, क्योंकि यहीं से आपको मैं मिलता हूं क्लास के लिए। तो वादा करिए कल मिलेंगे हम सभी लोग, ठीक है? वादा करिए कल सभी लोग यहां पे अवेलेबल रहेंगे तीन बजे शाम में। थैंक यू सो मच, जय हिंद।